दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक नॉर्मल फ़ोटो को 4K HD photo बनाना सिखाने वाला हूँ। किस तरीके से आप कलर ग्रेडिंग करेंगे, एक नॉर्मल फ़ोटो को 4K HD photo कैसे बनाएंगे, सारा कुछ आपको कंप्लीट बताऊंगा। जो भी स्टेटस आप बनाते हैं उनके अंदर आप ये फ़ोटो यूज कर सकते हैं। इस पर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, लेकिन वो अलग टाइप की एडिटिंग है और ये जो फ़ोटो है ये बिल्कुल अलग टाइप की एडिटिंग है। अगर आप प्रीसेट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके उसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बोलता हूं कि अगर आप वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उन सभी स्टेप को फॉलो करते हैं तो आपकी फ़ोटो काफ़ी अच्छी तरीके से एडिटिंग भी हो जाएगी और काफ़ी अच्छी तरीके से फुल एचडी में भी हो जाएगी। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आज को मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आपको सबसे पहले दो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेने हैं। दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहला तो है Lightroom एप्लीकेशन, दूसरा है रिमिनी एप्लीकेशन। ये दोनों एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगे। इन दोनों को डाउनलोड कर लेना है। पहले आपको करना क्या है, जिस भी वीडियो में से आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आपको उस वीडियो में से स्क्रीनशॉट ले लेने हैं। जैसे वो तरीका भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको यूट्यूब को ओपन करना है, जिस भी वीडियो के स्क्रीनशॉट आप लेना चाहते हैं उस वीडियो को आप सर्च करेंगे। जैसे ए, मैंने सर लिया था यहाँ पर आशिकी आ गई, मैंने ये वाला गाना यहाँ पर इसके स्क्रीनशॉट ले रखे थे, उनको एचडी किया था। तो आपको क्या करना है, उस वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जिस भी वीडियो के साथ आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, यहाँ पर ऐड आ रही है, ऐड को मैं यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ। तो वीडियो इस तरीके से यहाँ पर प्ले हो जाएगा। आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्वालिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे एडवांस पर क्लिक करना है। इसको आप यहाँ पर फुल कर देंगे, पूरा फुल एचडी में सेलेक्ट करने के बाद इसको आप इस तरीके से रोटेट कर लेंगे तो ये फुल स्क्रीन के अंदर हो जाएगा। आप इसको खींच के इस तरीके से फुल कर लेंगे। उसके बाद आप वीडियो को प्ले करेंगे तो जैसे जहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वहाँ से आपको वीडियो को प्ले करके देख लेना है। जैसे हम यहाँ से एक स्क्रीनशॉट ले लेते हैं तो आपको इस तरीके से लेने के बाद आप स्क्रीनशॉट लेने के लिए क्या करेंगे, पावर बटन को और वॉल्यूम डाउन बटन को दोनों को प्रेस करके रखेंगे, एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर खिंच जाएगा। इस तरीके से स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से जहाँ जहाँ पर वीडियो में से आपको स्क्रीनशॉट ले लेने हैं, आपको सारे इस तरीके से स्क्रीनशॉट ले लेने हैं। लेने के बाद आपको उनको एचडी करने के लिए, उनमें कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको क्या करना है, उन सारे स्क्रीनशॉट को आपको Lightroom एप्लीकेशन के अंदर ऐड करना होगा, या फिर आप नॉर्मल फोटो को भी ऐड कर सकते हैं। मैं आपको स्क्रीनशॉट के साथ दिखा रहा था क्योंकि मैंने वहाँ से एचडी किए थे। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ अपनी गैलरी के अंदर, यहाँ पर मैंने सारे फ़ोटो को यहाँ पर सेट कर रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये फ़ोटो मैंने स्क्रीनशॉट लिए थे तो इन फ़ोटो को मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया, इनको मैं वापस ले लेता हूँ और उसके बाद आपके सामने दिखाता हूँ। इस वीडियो को मैंने यहाँ पर फुल एचडी में प्ले किया, उसके बाद जहाँ जहाँ से मुझे अच्छे लगे थे वहाँ के क्लिप मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लिए। स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ मैं। दोस्तों आपको करना क्या है, ये इन सारे फ़ोटो को आपको यहाँ पर इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं सिलेक्ट पर क्लिक करता हूँ। इनको सिलेक्ट करने के बाद जितने भी स्क्रीनशॉट है उनको या फिर जो भी नॉर्मल फोटो है सिलेक्ट करने के बाद आपको शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको Lightroom पर क्लिक कर देना है। सारे फोटो आपके Lightroom एप्लीकेशन के अंदर ऐड हो जाएंगे। यहाँ पर ऊपर से आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको पता चल जाएगा सारे फोटो आपके एप्लीकेशन के अंदर ऐड हो जाएंगे। उसके बाद आपको Lightroom एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एक प्रीसेट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको उसको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। उस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो मोबाइल के किसी भी एक ब्राउजर में ओपन होंगे, आपके सामने एक आर्टिकल ओपन होगा। उस आर्टिकल को आप आराम से पढ़ सकते हैं। उस आर्टिकल के अंदर भी मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको कंप्लीट तरीके से बताया है। उसके नीचे नीचे आप स्लाइड करेंगे तो आपको प्रीसेट डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो क्लिक टू डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है। 20 सेकंड का आपको इंतज़ार करना होगा। उसके बाद आप उस प्रोजेक्ट प्रीसेट को डाउनलोड कर सकते हैं, Lightroom वाले को, DNG वाले को, ठीक है। उसको डाउनलोड करने के बाद वो आपकी गैलरी में आ जाएगा। उसको यहाँ पर ऐड करना होगा उस प्रीसेट को। तो उसको कैसे ऐड करते हैं, यहाँ पर आपको ऑल फोटो पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर जो फोटो हमने ऐड किए हैं ये सारे फोटो यहाँ पर ऐड हो चुके हैं, जो कि आप देख सकते हैं। कोई भी एक फ़ोटो एडिटिंग नहीं है। आपको यहाँ पर क्या करना है, ऑल फोटो पर क्लिक करना है, यहाँ पर इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, यहाँ पर उस प्रीसेट को यहाँ पर ऐड करना है जो कि मैं आपको दे दूंगा, आपको उसे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। जैसे आप डाउनलोड करोगे तो यहाँ पर सारी इमेज के अंदर आपको इस तरीके से वो मिल जाएगा। आर ए डब्ल्यू आप देख सकते हैं राव, इस पर आपको आप सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद आप ऐड पर क्लिक करेंगे तो वो प्रीसेट यहाँ पर आपका ऐड हो जाएगा आपके Lightroom एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर आप देखते हैं ये प्रोजेक्ट आ चुका है। इस प्रोजेक्ट पर आपको क्लिक करना है प्रीसेट पर, सॉरी मैं मतलब प्रोजेक्ट प्रीसेट बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको प्रीसेट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ से कॉपी सेटिंग कर लेनी है, ठीक है। थोड़ा सा वेट करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करना है, यहाँ से आपको कॉपी सेटिंग करनी है, नीचे वाले को सिलेक्ट करके यहाँ से राइट पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ से कॉपी सेटिंग हो जाएगी। अब आपको जिस भी फोटो में आप एडिटिंग करना चाहते हैं उस फोटो को सिलेक्ट करेंगे। एग्जाम्पल इस, इस वाले फोटो को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो को आप सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करके आपको यहाँ से पेस्ट सेटिंग कर देनी है। आपका फोटो ऑटोमेटिक यहाँ पर एडिटिंग होके आ जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके फ़ोटो के अंदर ब्राइटनेस कम होती है तो आप यहाँ से लाइट पर क्लिक करके इसकी ब्राइटनेस को इंक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो आपको ज़्यादा कुछ चेंजेस करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और सेव टू डिवाइस पर आपको क्लिक करना, आपका फोटो गैलरी में सेव हो जाएगा। आपको सारे फोटो के अंदर इसी सेटिंग को पेस्ट कर देना है। ये दूसरा फोटो है, उसके बाद आपको फोटो इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो फोटो आ जाएगा।
थ्री लाइन पे क्लिक करके आपको यहाँ से इसको पेस्ट सेटिंग कर देना है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर ये कॉपी हो गया, रिटर्न, और यहाँ पर आपको पेस्ट सेटिंग कर देना है, तो वो फोटो ऑटोमेटिक एडिटिंग हो जाएगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको उसको सेव कर लेना है, ठीक है। मैंने आपके सामने यहाँ पर दो फोटो सेव कर लिए। अब इन दोनों फोटो का आप एचडी कैसे करेंगे? ये हमारे कलर ग्रेडिंग तो हो गए, बट ये फ़ोटो एचडी नहीं है। इसके लिए आपको रिमिनी एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती हो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको पाँच सेकंड का इंतज़ार करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो दोनों फोटो हमने सेव किया सबसे ऊपर आपको मिल जाएंगे। किसी भी एक फ़ोटो को आप सिलेक्ट करेंगे, जैसे इस वाले फ़ोटो को मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है। आपको थोड़ा सा वेट करना, आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए। यहाँ पर ऐड आएगी दस सेकंड की, पंद्रह सेकंड की, कितनी भी आ सकती है। तो फाइनली यहाँ पर ऐड आ चुकी है सत्ताईस सेकंड की। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा, उसके बाद यहाँ पर फोटो एचडी होके आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर हमारी फाइनली हमारी ऐड कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर ऐड आएगी, इस तरीके से आपको क्लोज कर देना है। अब आप फोटो को जूम करके देख सकते हैं। पहले आपका फोटो कुछ इस तरीके से था, अब बट आप इसको इस तरह स्लाइड करके यहाँ पर आप देख सकते हैं आफ्टर बिफोर। तो इस तरीके से आपका एच डी फोटो यहाँ पर कंप्लीट बन चुका है। आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। पाँच सेकंड की ऐड यहाँ पर भी आएगी। के बाद आपको ऐड को क्लोज कर देना है। सॉरी, मैंने इसको ब्लर इसलिए किया, यहाँ पर इतनी बकवास ऐड आ रही थी, मैं आपको दिखा नहीं सकता, वेरी सॉरी। तो उसके बाद आपको फोटो यहाँ पर गैलरी में सेव हो जाएगा फुल एचडी में बन के। अब आपको करना क्या है, जो भी स्टेटस आप बनाते हैं उसके साथ यूज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ।